हलो दियर इस्टूरेंट्स याँ वेलकम तू मैं यूटूब चैनल राशिद अन्जिंसर जूनियर फांडेशन बेटा आज हम लोग एकसरसाइज 1.1 के सॉलिशन को करने वाले हैं और इसमें बहुत सारे कोश्चन्स हैं लगभग 10 कोश्चन हैं जिसमें आज हम लोग हाफ कर लेक्शर में कर लेंगे क्यूंकि लेक्शर में सारे कुश्च्शन को कफर करना विडियो हो जाएगा तो इसलिए हमने इसमें इसक्सक्व रखा है एंड नेकस्ट वाले लेक्शर में होंगे लेकिन इन EXERCISE को करने से पहले अगर तुमने प्रिविएस के जो थियूरी देक नावर शैप्टर्स के लेक्चर्स हैं उन्हों सभी को देख लिजे ताकि तुम्हें इस एक्सरसाइज के सॉलुशन को समझने में ज़्यादा परिशानी नहीं होगी चलो हम लोग शुरू करते हैं इसमें सबसे पहले यह कहाना के यहां पर टेंप्रेचर बता रहा है इन डिगरी सेल्सियस यह यूनिट होता है तुम्हें पता है साइन्स में पढ़ते हो at different places on a particular day किसी खास दीन अलग अलग जगहों का ये temperature बता रखा है कि कितना है जैसे कि ये देखो बेटा बैंगलूरू है उटी है, शिमला है और स्री नगर और ये लाहुलेस पीती है ठीक है और ये जो 4-5 जगह है इन सभी के सभी temperatures को यहां पे बता रखा है अब तुम्हें question number 1 में क्या कह रहा है देखो, observe this number line इस number line को observe करना है और observe करने के बाद में write the temperature of the place marked on it और इसमें जो भी place दिये हुआ है उसके temperature को बताना है तो हम क्या करते हैं कि चलो इसको solve कर लेते हैं हम इसको solve करते हैं और बड़े आसानी से इसको solve कर लेंगे टेंशन जादा ना लेना देखो, यहां पर हम क्या करते हैं कि इसमें कुछ CT है उनके temperatures को बताना है तो दो column बनाते हैं और एक column में हम लिखते हैं बटा CT और दूसरे column में हम लिख लेते हैं temperature ठीक है अब यह जो temperature है आपको ऊपर दिया हुआ है temperature in degree Celsius तो यहां पर ऐसे करकर के दे सकते हो कि यह degree Celsius में temperature की बातों को कर रहा है अब यहां पर कितने सारे हैं दो, दो, चार और एक पांच है तो उन पांचों के पांच CT के हम यहां पर temperatures को लिख देंगे हम चलो शुरुआत करते हैं इधर से ही शुरुआत करते हैं लाहुल SPT से हम यहां पर दे देते हैं लाहुल SPT ठीक है अब एक बात देखो इधर जाओगे तो बिटा यह 0 से यह positive के तरफ बढ़ोगे temperature बढ़ता हुआ चला जाएगा और इधर जाओगे तो temperature minus में चला जाएगा यानि के temperature घरता हुआ जाएगा ठीक है तो अब लाहुल SPT का देखो यह 0 है ठीक है तो यह कितना हो गया minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5 exactly minus 6, minus 7, minus 8 तो लाहुल SPT का कितना हो गया बिटा minus 8 हो गया temperature तो हम यहाँ पे लिख देंगे minus 8 degrees Celsius clear है? लाहुल SPT अच्छा, उसके बाद कौन है? स्री नगर तो स्री नगर का लिख लो स्री नगर स्री नगर में देखना बिटा कितना है? स्री नगर बोले तो यह हो गया स्री नगर तो exactly स्री नगर का 0 है यह minus 1 और minus 2 तो स्री नगर का कितना temperature हो जाएगा? minus 2 degrees Celsius minus 2 degrees Celsius शिमला चलते हैं शिमला का देखते हैं कि क्या वहाँ का temperature है तो शिमला में यहाँ पे देखो बिटा 0 है और यह 5 है डबल ओ, डबल ओ, डबल ओ, टी वाई ठीक है? उटी का देखो यहाँ पे कितना है यह 15 है तो 15 के एक पहले कितना होगा बिटा 14 होगा तो exactly यहाँ पे लिख देंगे 14 degrees Celsius उसके बाद कौन है? बैंगलूरू तो बैंगलूरू का भी लिख देते हैं 22 degrees Celsius हो गया तो लिख देंगे 22 degrees Celsius तो exactly यह तुम्हारा temperature हो गया यह CT और temperature का यह पूरा का पूरा टेबल आपका बन करके तियार हो गया exactly तुम्हें कॉपी में भी ऐसे ही कर लेना है यह one number question solve हो गया है चलो second number question पे चलते है यह जो second number B है इस B में क्या कह रहा है कि what is the temperature difference यहाँ पे temperature का difference निकालना है किनके किनके बीच में between the hottest and the coldest place तो तुम्हें पता है कि जितना जादा temperature होगा उतना ही जाता वो hottest होता जाएगा तो इसमें सबसे hottest कौन है बिटा तो यह Bangaluru सबसे hottest है सबसे coldest कौन हो जाएगा तो यह लाहूल इस पिती सबसे coldest हो जाएगा तो exactly यहाँ पे हम लिखेंगे temperature of hottest place यहाँ पे हम लिखेंगे बिटा कि temperature of temperature of hottest place जो सबसे hottest place है ना उसका temperature क्या है तो तुम्हें hottest place यह Bangaluru है तुमने पीछे निकाल रखा या पर यहाँ भी देख लो 22 degrees Celsius है अच्छा temperature of coldest place coldest ठीक है coldest place यहाँ पे कौन है बिटा लाहूल इस पिती कितना है तो minus 8 degrees Celsius तो यह आपने क्या लिखा detail लिख दिया कि कौन hottest है और कौन coldest है अब difference निकालना है ना दोनों के बीच में तो यहाँ पे तुम difference निकाल दो और difference निकालने के लिए आपको पता होना चाहिए कि कभी भी difference निकालना तो बड़े वाले value में से छोटे वाले value को subtract कर देना तो यहाँ पे बड़ा वाला value कौन है यह 22 degree Celsius है तो 22 degree Celsius में से subtract कर दो किसको तो smallest value को तो यहाँ पे minus 8 degree Celsius है तो बड़ा minus 8 degree Celsius को bracket में लिखेंगे तो exactly हमें पता है मैंने आपको last lecture में addition subtraction बताया है कैसे करते हैं that it subtract नहीं होता है इसको हमें addition में बदलना पड़ेगा तो 22 degree Celsius इसको जैसे ही addition में बदलोगे तो अब minus 8 degree का यहाँ पे additive inverse लिखा जाएगा जो plus 8 होगा तो लो बड़ा यहाँ पे 8 degree Celsius हो गया तो exactly अब हम क्या करेंगे 22 दोनों सेम साइन है add कर देंगे यह हो जाएगा बड़ा 30 degree Celsius तो exactly तुम्हारा answer क्या आगया 30 degree Celsius तो यह हो गया तुम्हारा hottest and coldest के बीच का difference exactly clear हो गया चलो अब हम चलते हैं next C number question पे what is the temperature difference between lahul spiti and srinagar srinagar और lahul spiti का temperature difference क्या है तो तुम्हें ऐसे करके लिख लेना चाहिए कि temperature of temperature of lahul spiti lahul spiti lahul spiti का देखो दो कितना temperature है minus 8 degree Celsius minus 8 degree Celsius अच्छा श्री नगर यहाँ पे लिख लो temperature of srinagar temperature of srinagar ठीक है srinagar srinagar का जो temperature है वो कितना है तो srinagar कहां गया yes exactly minus 2 degree Celsius है तो minus 2 degree Celsius अब तुम्हें क्या करना है कि difference निकालना है तो difference निकालने के लिए मैंने तुम्हें बता रखा है कि greater value में से हम smaller value को subtract करते हैं तो greater value कौन होगा देखो बिटा इस direction में जाओगे न तो जितना पीशे जाते जाओगे उतना ही छोटी value होती जाएंगे यानि कि स्री नगर से छोटी value लाहुलिस्पिती की है यानि स्री नगर में से लाहुलिस्पिती को subtract करेंगे तो exactly clear हो रहा है तो चलो स्री नगर कितना है बिटा तो minus 2 degree Celsius है इस में से subtract करेंगे किसे subtract करेंगे तो लाहुलिस्पिती यानि के minus 8 degree Celsius को हम यहाँ पे subtract करने वाले हैं ठीक है clear order है चलो बढ़िया अब हमें पता है कि direct subtract तो नहीं कर सकते तो यहाँ पे minus 2 degree Celsius इसको addition में बदनना पड़ेगा जैसे ही add करेंगे दिन minus 8 ना रहा करके यह 8 degree Celsius हो जाएगा अब यहाँ पे देखो different sign है अब different sign है तो हमें subtract करना पड़ेगा 8 में से 6 को subtract करोगे तो 6 आएगा और greater value sign कौन सा है बटा 8 है तो 8 के लिए यहाँ पे plus sign है यहाँ पे तो plus 6 degree Celsius plus लिखो ना लिको बात तो same है तो यहाँ पे इस तरीके से हम लोग कर लेंगे चलो D के तरफ चलते हैं यह D नमर में क्या कह रहा है यानि श्री नगर और स्री नगर के टेंपरेचर को जब एक साथ add करते हैं एक साथ combine करते हैं तो is less than the temperature of स्री मला तो क्या वो तब भी स्री मला से कम आएगा यानि श्री मला को और स्री नगर को बिटा add कर दो तो क्या तब भी यह श्री मला से कम होगा यह यहाँ पर question में कह रहा है कि हम दोनों को add भी कर दिया है तब भी श्री मला से कम होगा तो क्या करते हैं न कि हम लोग solve करके देख लेते हैं कि exactly कम है यहां फिर जादे है तो चलो हम यहां पर लिखते हैं सबसे पहले जो जो बोला है temperature of srinagar तो temperature of srinagar srinagar का बेटा क्या temperature है बताना फटाफट से तो srinagar, yes minus 2 degree Celsius मैंने लिख लिए minus 2 degree Celsius अच्छा शिमला का temperature है temperature of Shimla यह वाले जो जगह है इसकी जो temperature बिटा 5 degrees Celsius है, exactly ये भी तुमने लिख लिया, अब यहां पर बोल रहा है, कि दोनों cities के temperature को एक साथ add करो, और check करो, कि similar से कम आ रहा है क्या, ठीक है, यहां पर similar से कम आ रहा है, तो हम क्या करेंगे, दोनों cities के temperature को एक साथ लेंगे, तो temperature of, ऐसे लिखेंगे, temperature of above cities, above cities, taken together, एक साथ लेने पे, taken together, जब एक साथ हमने लिया, तो दोनों को हम क्या करेंगे, add कर देंगे, तो minus 2 degrees Celsius में, हम लोग add करने वाले हैं, किसको, तो 5 degrees Celsius को, तो exactly different sign है, तो different sign है, तो हमें subtract करना पड़ेगा, 5 में 2 subtract करोगे, तो 3 degrees Celsius आएगा, और greater value 5 है, इसलिए positive में रह जाएगा, clear है, इतना बात तो clear है, चलो, जब इतना बात clear है, तब ये कह रहा है, कि 3 degrees Celsius आया, दोनों cities को add करने पे, बिटा मेरे को कितना आया, 3 degrees Celsius आया, क्या ये शिमला से कम आ गया, शिमला 5 degrees Celsius है, ये सर कम आ गया, और इससे कितना कम है, ये 3 degrees Celsius, तो 2 degrees Celsius कम है, तो exactly, हम लोगों ने साड़ा का साड़ा solution कर लिया, बस लिखना बागी है, कि temperature of शिमला हमें यहाँ पर पता चल गया, कि temperature of शिमला पता है, पहले से हमें पता है temperature शिमला का, बिटा कितना है शिमला का temperature, 5 degrees Celsius है, देन तुम ये कह सकते हो, यहाँ पर, कि temperature of स्री नगर और शिमला, स्री नगर और शिमला के temperature को एक साथ लेने पर लेस देन शिमला, तो temperature of, पहले हैंस लिख दो, बढ़े रहेगा, हैंस, temperature of स्री नगर, स्री नगर, एंड शिमला, एंड शिमला, टेकन टुगेदर, एक साथ जब हमने लिया, टेकन टुगेदर, इज लेस देन शिमला, वो शिमला से कम हो गया, अच्छा कितना कम हो गया बिटा, तो 2 degrees Celsius, by 2 degrees Celsius कम हो गया, अच्छा ये 2 degrees Celsius कैसे आएगा, तो तुम 2 degrees Celsius यहाँ पर, ऐसे करकर के भी लिख सकते है, देखो, यहाँ पर क्या करता है, आई लिख देना, ठीक है, और ई लिखना है, इसका मतलब होता है, that is, ठीक है, अब आप क्या करो ना, कि greater value, यानि कि 5 degrees Celsius में से, 3 degrees Celsius को, बिटा, 5 degrees Celsius में से, 3 degrees Celsius को, सब्टेक्ट कर दोगे, तो exactly कितना आने वाला है, 2 degrees Celsius आने वाला है, तो लोगों ने solve कर लिया, तो exactly तुम इस तरीके से अपने notebook में भी note down कर लोगे, जब भी तुमको बनाना होगा, exam में लिखना होगा, इसी तरीके से लिख होगे, ठीक है, चलो, अब हम लोग next question पे चलते है, अब ये question number 2 है, और question 2 का solution करते है, question 2 में कह क्या रहा है, बिटा, यह अबर मिलेंगे, and negative marks are given for incorrect answer, और अगर तुम गलतियां करोगे, तो तुम्हारे minus में number कर जाएंगे, if jacks score in, jacks नाम का एक लड़का है, जो score करता है, 5 successive round, 5 बार वो देता है, एक quiz, और उसमें पहले में 25 लाता है, then minus 5 लाता है, then minus 10 लाता है, 15 लाता है, 10 लाता है, ये 5 times quiz के scores ह है, jacks के, then वो कह रहा है, कि what was his total at the end, तो आखरी में, last में, finally, उसकी कितनी सारी होंगी, score से, तो इन चीज़ों को हमें यहाँ पे बताना है, ठीक है, तो चलो, हम लोग यहाँ पे क्या करता है, solution कर लेते हैं, और इस solution में हम लोग लिखना शुरू करते हैं, jacks के score को पहले लिख लेते हैं, तो jacks score, jacks scores are, उसके जो scores हैं, बिटा, कितने कितने हैं, 25 है, minus 5, minus 10, 15, 10, ठीक है, exactly, यह क्या हो गए, jacks के scores हो गए, अब यहाँ पे देखना, कि correct जो जो किया होगा, यह बिटा correct सही किया होगा, तो positive में है, यह correct किया होगा, तो positive में marks मिले हैं, अच्छा, इसमें क्या किया है, बिटा, जब incorrect किया होगा, तो negative में है, इसमें incorrect किया होगा, negative में है, यह positive में है, इसका मतलब कि यह correct किया होगा, तो exactly हम क्या करते हैं, कि पहले correction वाले marks को लिख लेते हैं, हलांकि सब को add भी कर दोगा ना, दिन तब भी आ जाएगा, लेकिन हम क्या करत 20 वाला marks मिला हो गा तो देखो positive वाला 45 है और 15 है और 10 है तो हम यह सभी marks को Ad कर लेते हैं तो जब हम byकरते हैं तो कितना आ जाते हैं तो तुम अच्छह से और करो कि यहां पर 50 आ जायेगा ठिक है तो जब 50 marks इसको मिले हैं correct answer के लिए तो कुछ incorrect answer के लिए marks भी कटे हैं तो यहाँ पर marks given for incorrect answer incorrect answer लिखने के लिए इसको कुछ marks काट लिएगे हैं जो negative में दिखा रहे हैं minus 5 और minus 10 तो हम यह minus 5 और minus 10 को बिटा क्या करेंगे add कर लेंगे इस दोनों को तो जब add करोगे तो तुम्हें पता है same sign है तो add हो जाएगा 10, 5, 15 होगा और तुम्हें क्या करना है minus है दोनों में तो यहाँ पर minus हो जाएंगे यानि minus 15 marks उसको मिले है negative के लिए और 50 marks मिले है उसको positive कुई जब उसने answer दिये हैं तो तो अब यहाँ पर total marks end में उसको total marks कितने मिले तो हम क्या करेंगे इस 50 और minus 15 को add कर लेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा 50 और इसमें minus 15 को बेटा add करोगे तो exactly कितना होना है same sign नहीं different sign है 50 positive है यह negative है दोनों को add करना है तो हम subtract करेंगे तो यहाँ पर 35 आएगा greater value क्या है 50 इसलिए 35 marks clear हो गया चलो अब हम चलते हैं next question third number question है at 3 नगर temperature was minus 5 degree Celsius on Monday Monday को कितना था बेटा तो minus 5 degree Celsius था and then it dropped by 2 degree Celsius on Tuesday dropped का मिनी होता है कि घट गया यानि कि 2 degree Celsius कम हो गया अगले ही दिन Tuesday को तो what was the temperature of स्री नगर on Tuesday Tuesday को क्या temperature होगा तो हम क्या करेंगे minus 5 degree से 2 degree Celsius को subtract कर लेंगे पहले इतना करते हैं दिन उसके बाद आगे की जो भी information है उसको देख करके हम लोग करेंगे चलो बटा हम solution लिख लेते हैं और इस solution में सबसे पहले यहां पर initial temperature स्री नगर का मंडे को जो है वो देख लेते हैं तो initial initial मतलब के शुरुआत वाला temperature initial temperature यह मतलब temperature होता है initial temperature of स्री नगर of स्री नगर स्री नगर on Monday बटा मंडे को क्या रहा था तो देखो मंडे को अगर तुम देखोगे तो minus 5 degree Celsius था minus 5 degree Celsius यहां पर दिखा रहा है अच्छा यह dropped Tuesday को कितना कर गया 2 degree Celsius से dropped कर गया तो बस 2 subtract कर दो तो temperature on Tuesday बटा Tuesday को जो temperature हो जाएगा वो exactly minus 5 degree Celsius से हम subtract कर देंगे किसको subtract कर देंगे तो 2 degree Celsius को subtract कर देंगे अच्छा देखो हम direct subtract नहीं कर सकते हमें इसको addition में बदलना पड़ेगा तो minus 5 degree Celsius जैसे ही minus को plus में बदलेंगे तो अब 2 नहीं लिख कर करके minus 2 degree Celsius को लिखेंगे अब देखो यहां पे हम minus वाले को add कर रहे है minus वाले के साथ same sign है तो हम same sign को add करते है तो 5 to 7 degree Celsius हो जाएगा दोनों negative है इसलिए minus 7 degree Celsius हो जाएगा clear है अच्छा एक बात पता है हम तो तुम्हें बार बार ये बताते हैं कि direct हम subtract नहीं कर सकते actual concept यही है बट अगर तुम चाहो ना तो यहां से तुम direct भी कर सकते हो don't worry उतना जादा आपको करने की ज़वरत नहीं पड़ेगी कैसे देखो यह भी negative है और यह भी negative है तो दोनों negative है same sign है तो दोनों same sign को हम add कर देंगे दोनों negative है इसलिए minus लगा देंगे लो भाया इतना ही से काम चल गया बट यह वाला actual concept है इससे तुम बनाते हो तो दिन तुम्हारी teachers के सामने जो है वो बहुत अच्छा feedback जाता है और teachers जानते हैं कि हाँ तुम बहुत अच्छे से concept clear कर रखे हो तो exactly तुम्हारी मर्जी चाहे जैसे बनाना है वैसे बना लो that doesn't matter तो यह तो तुम्हें निकाल लिए कि Tuesday को minus 7 degree Celsius आएगा अब आगे क्या कह रहा है what was the temperature of सेनगर on Tuesday यह तो clear हो गया on Wednesday ठीक अगले दिन it rose by 4 degree Celsius rose miss increase करना यह 4 degree Celsius increase कर जाता है यानि कि minus 7 degree Celsius में 4 degree Celsius increase कर जाएगा तो अब हम क्या करेंगे वेडेंस डे का निकालने के लिए 4 degree Celsius को add कर देंगे तो यहाँ पर temperature on Wednesday निकल जाएगा temperature on Wednesday ठीक है Wednesday देखो बिटा Wednesday को कितना आ रहा है तो minus 7 degree Celsius में add कर देंगे 4 degree Celsius क्योंकि Tuesday से 4 degree Celsius increase कर गया है तो हम यहाँ पर देख रहा है यहाँ different sign है different sign को subtract करेंगे तो 3 आएगा और greater value 7 है उसका sign negative है इसलिए minus 3 degree Celsius है वेडेंस डे को temperature हो जाएगा clear है चलो 4 number question पर एप्लेन इस फ्लाइंग अट दा हाइट ओफ 5,000 मीटर अबव देखो यहाँ पर 5000 मीटर above the sea level यह देखो बीटा यह sea level है यह exactly sea level है और इसी sea level से कितने ऊपर यह plane fly कर रहा है तो यह देखो यहाँ पर यह positive direction में ऊपर जब हम लेंगे तो यह positive direction में 5000 मीटर यह बीटा मीटर है 5000 मीटर अबव फ्लाइंग कर रहा है बहुत बढ़िया at the particular point किसी particular point पे plane है it is exactly above a submarine ठीक है एक submarine फ्लोट कर रहा है 1200 मीटर below the sea level इस sea level से पानी पे नहीं submarine submarine नीचे होता है अब यहाँ पे यह जो है ना नीचे कितने 100 मीटर तो 1200 मीटर यानि कि यह negative में 0 से उपर positive हो गया और 0 से नीचे हमारा क्या हो गया निगेटिव हो गया तो अब यह कह रहा है what is the distance vertical distance vertical distance between them तो इस plane के और इस submarine के बीच में vertical distance कितना है बेटा तो बस यह वाली distance निकालनी है तो exactly चलो height of flying plane लिख लेते हैं solution करते हैं इसका height of flying plane height of flying plane यह जो plane fly कर रहा है इसका height कितना है बेटा तो 5000 meter है positive में ले लेंगे depth of submarine देख लेंगे कि कितना depth में है depth of submarine ठीक है तो यहां पे देखो submarine यहां पे 1200 meter नीचे है तो minus 1200 meter देना पड़े है क्योंकि opposite direction में एक up है तो एक down है तो अब distance between them उन दोनों के बीच का अगर आपको distance निकालना है तो distance देखो B और slash W से between समझना distance between them उन दोनों के बीच का जो distance हो जाएगा बेटा एक तो 5000 होगा 5000 meter होगा और यह देखो opposite direction है तो दोनों को यहां पे हमें क्या करना है इसको subtract कर देना पड़े है 5000 में से किसको subtract करना पड़ेगा बेटा तो minus 1200 को minus 1200 को जैसे ही आप subtract करेंगे देन आपको यहां पे देख लो direct हम subtract तो नहीं कर सकते तो हमें क्या करना पड़ेगा 5000 meter में meter में एक जादा होगा यहां 5000 meter में यह minus को अगर पलस करेंगे तो अब minus 1200 नहीं इसका additive inverse बेटा 1200 meter लिखेंगे दोनों को add करोगे तो 6200 meter आ जाएगा exactly clear हो गया तो तुम्हें क्या करना ना यह जब opposite direction में है तो हमें दोनों को subtract करना पड़ेगा देन जाकर के ही हमें दोनों के बीच का distance निकल पाएगा clear हो रहा है तो 4 number भी clear हो गया चलो 5 number मोहन deposit 2000 in his bank account and withdraw 1642 from it deposit का मतलब होता है बिटा कि जमा करना और withdraw का मतलब होता है कि उसमें से पैसो को बाहर निकाल लेना तो मोहन 2000 रुपे जमा करता है और 1642 रुपे बाहर निकाल लेता है अगले ही दिन if withdrawal amount from the account is represented by negative निकाले गए पैसे को हम लोग negative से represent करेंगे then how will you represent the amount deposit to deposit amount को हम लोग positive से represent करेंगे यूँकर दोनों एक दुसरे के उलट बात है तो हम यहाँ पे निकालना क्या है उसको देख लेते हैं find the balance in मोहन's account after the withdrawal निकालने के बाद में कितने पैसे उसके बचें तो बिटा 2000 में यहाँ पे 1642 निकाल लिया है तो simple सी बात इसको subtract कर दोगे और नहीं तो देखो फिर आपको कैसे करना पड़ेगा deposited amount by मोहन solution कर लेते हैं ठीक है लिख लेते हैं deposited amount amount by मोहन मोहन के थरो कितना amount deposited किया गया तो यहाँ पे लिख लेते हैं rupees बेटा rupees का यह sign है raw लिखकर के हिंदी में और इस तरीके से कर देना ठीक है तो rupees 2000 यह 2000 उपे उसने deposit किया तो deposit को हम लोग positive से represent करेंगे ठीक है अच्छा withdrawal amount withdrawal यहाँ पे लिखेंगे या फिर withdrawn जो भी यहाँ पे है withdrawn amount by Mohan Mohan ने कितने amount को withdrawn कर लिया 16 rupees 1642 तो withdrawn किया तो question में बोल लाए withdrawn amount को negative से represent करने के लिए इसलिए हम लोग यहाँ पे minus कर देंगे तो balance in the account तो उसके balance कितने बचें उन चीजों को हम यहाँ पे निकाल लेते हैं balance in the account उसके account में जो balance है बिटा दोनों को add कर दो क्योंकि एक positive निके तुम क्या करोगे 2000 में add करोगे minus 1642 को तो इतनी रूपीज हो जाएंगे ठीक है यहाँ पे इतनी रूपीज होंगे तो अब यहाँ पे देखो कितनी रूपीज आ रहे हैं तो different sign है सब्टेक्ट करना पड़ेगा सब्टेक्ट करोगे तो सब्टेक्ट करके कितना आ जाएगा 358 एक्जैक्टली 358 रूपीज है उसके क्या होगे तो वो balance amount होगे तो अब चलो next question पे 6 number question में क्या कहा रहा है रीता गोज 20 km टॉइड इस्ट बेटा 20 km टॉइड इस्ट फ्रॉम पॉइंट ए देखो इस पॉइंट ए से वो 20 km इस्ट की तरफ चलती है यह 20 km चली और वो कहां पर पहुंच गी तो पॉइंट बी पर पहुंच गी फ्रॉम पॉइंट बी शी मूफस 30 km टॉइड वेस्ट एलोंग तो सेम रोड और इसी रोड पे वो वापस 30 km चली है बेटा और यह 30 km चल करके यहां पर सपोज एड पहुंच गई ठीक है अब यह 30 km बैक आई है डिवर्स आई है इधर आओगे तो बीटा पॉजिटिव रिप्रिजेंट करना है तो वेस्ट के तरफ आओगे तो बीटा निगेटिव रिप्रिजेंट करना पड़ेगा यूंकि डिरेक्शन चेंज हो रहा है तो अब यह से वो फाइनल पोजिशन तो इधर है तो ये वाले इंटेजर कौन से हैं इसी चीज़ को हमें बताना है तो इनी चीज़ों को बताने के लिए चलो हम साड़ी चीज़ों को कर लेते हैं अब देखो यहां पे हम सॉलुशन करने वाले हैं और इस सॉलुशन को धियान से समझे न Distance Travelled by Rita in East Direction ठीक है Distancesnavelled Travelled by Rita in East Direction जब East Direction में वो जाड़ ही है तो कहां से from point from point बेटा किस point से तो from point a, a point से जा रही है will be represented by negative integer किसे represent करना है तो नहीं positive integer से करना है इस्ट के तरफ अगर जा रही है तो उसको किसे करना है बेटा तो positive integer से करना है exactly इसमें देखो कहीं पे लिखा होगा west यहाँ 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 देखो positive integers ठीक है किधर जाएगी तो इस्ट के तरफ जाएगी तो तो a will be represented will be represented will be represented by positive integers positive integers अब यहाँ पे देखो positive integers यहाँ पे कितना गई है 20 km गई है इस्ट के तरफ इसका मतलब के plus 20 km हम लिख दिये plus ना भी लिखते तो कोई फ़र्क ना पड़ता अब यहाँ पे इस्ट के तरफ कितना गई है तो इस्ट के तरफ 20 km west के तरफ कितना गई है तो west के तरफ 30 km गई है ठीक है यहाँ पे देखो 30 km west तो अब यहाँ पे हम लिखते है distance traveled by distance traveled by rita in west direction अब west direction लेना है मैटा in west direction from point from point a will be will be represented by अब इसको किसे represent करोगे तो भाई यहाँ पे negative integers से represent करना पड़ेगा क्योंकि वो आपका direction बदल रहा है negative integers ठीक है तो अब यहाँ पे बताना बिटा negative integers से करोगे तो कितने km जा रही वो तो minus 30 km हो जाएगा तो minus 30 km exactly तुमने लिख लिया चलो हम आगे बढ़ते हैं अब आगे question में क्या कह रहा है उन चीजों को हम लोग देख लेते हैं अब यहाँ पे देखो धेयान देना question में कह रहा है कि final position अब रिटा का बताना है यह से कितना होगा तो हम उसको देख लेते हैं solve कर लेते हैं next page हम ले लेते हैं और उस पे आगे चल करके solve करते हैं अब देखो यहाँ पे final position of रिटा final position final position of रिटा रिटा का final position बेटा क्या हो जाएगा कौन से point से तो from a a point से तो हमें क्या करना पड़ेगा दोनों को add करना पड़ेगा कौन से दोनों को add करना पड़ेगा 20 km वो east के तरफ गई है minus 30 km विस्ट के तरफ गई है तो इसे दोनों को add कर दो जब उस दोनों को add करोगे तो 20 km में हमें add करना पड़ेगा minus 30 km तो exactly तुम देख रहे हैं different sign को हम add कर रहे हैं अब a से कितने किलोमेटर वो गई है 10 km minus कौन से direction को represent कर रहा है तो हमने यहां पर बताया कि minus negative integer किसको represent करेगा west को represent करेगा इसका मतलब यह हो गया कि a से west की तरफ कितने गई है तो 10 km गई है यानि कि वो यहां पर जाकर पहुंच गई है finally तो 10 km वो गई है left की तरफ यानि west की तरफ कहां से तो point a से और इस point को हम किस integer से represent करेंगे तो minus 10 से represent करेंगे तो इन बातों को भी लिख दो ठीक है तो अब आप लिखोगे hence hence required position required position hence required position of Rita रीता की जो required position है will be will be presented by will be presented by a negative integer by a negative integer कौन से negative integer तो minus 10 exactly तुमने यहां पर क्या किया बिटा यह 6 वाले question को भी solve कर लिया तो इस lecture में हम 6 question तक ही stop करते है बाकी जो आपके बच गया है question 4-5 जो भी है उसको हम next वाले lecture में cover कर देंगे अगर आपने ऐसे बनाया था तो ठीक है नहीं तो आप क्या करो कि एक fair बना लो और जिसमें यह सारी चीज़े मैंने बहते ही ढंग से language के साथ समझा दिया है उसको भी लिख लो फिर हम मिलते है next lecture में अगर तुम नए हो हमारे चैनल पे तो सब्सक्राइब करो और अपने fans के साथ बिटा शेयर भी कर देना थैंक यू ओके बाए गूनेट